पुलिस की नौकरी छोड़ हिंदी सिनेमा में एक्टिंग का लोहा मनवाने वाले, अभिनय से जादू चलाने वाले, शानदार डायलॉग डिलीवरी के लिए तारीफ बटोरने वाले, वन एंड ओनली दमदार आवाज से पहचान बनाने वाले actor rajkumar की बात एक बार फिर हम करेंगे। ये तो आप जानते ही हैं rajkumar की एक्टिंग कितनी शानदार थी, कितना उनका निराला अंदाज था, बिल्कुल अनोखा। लेकिन उनका एक राज है जो कि सालों तक लोगों से छुपा रहा, जो उन्होंने कई लोगों से छुपाया। आज उस राज से हम पर्दा उठाना चाहेंगे। उस ज़माने की मशहूर विलन के रोल के लिए जाने जाने वाले रंजीत के साथ जुड़ा है rajkumar का ये मामला। अपने Cottage पर नशे के लिए बुलाया करते थे रंजीत को rajkumar. जी हाँ, कहा जाता है कि नशा कराने के लिए वो उन्हें बुलाया करते थे, जश्न मनाने के लिए। रंजीत उनकी इस गुजारिश को अवॉइड भी करते थे, रंजीत ने बताया था। जी हाँ, ये आपको जानकर हैरानी होगी, लेकिन rajkumar से जुड़ा ये राज रंजीत ने खोला था। दमदार आवाज़ और डायलॉग के लिए rajkumar ने बॉलीवुड में ज़बरदस्त पहचान बनाई। rajkumar स्क्रिप्ट भी उनकी एक्टिंग पर सूट करती थी, ये कहा जाता है। ऐसे में उनके बारे में कई ऐसी बातें होती हैं जिस पर लोग यकीन नहीं करते। धर्मेंद्र हो या अमिताभ, सबको सबके सामने एम्बेरस करने में rajkumar माहिर थे। अलग ही उनकी अकड़ भी थी, ये भी कहा जाता है, इगोइस्टिक थे वो। खैर, उनसे जुड़ा एक किस्सा रंजीत ने बताया था। बॉलीवुड आज और कल से बात करते हुए रंजीत ने स्टेटमेंट दिया और कहा, मैं rajkumar साहब के साथ बहुत काम कर चुका हूँ। उनकी फिल्म भी चंबल की कसम, इसके अलावा नजर आया हूँ उनके साथ और फिल्मों में। आउटडोर में जब भी वो होते थे, शूटिंग करने के लिए जाते थे, तो एक दूसरे को ज़्यादा समझ पाते थे। साथ बैठकर खाना खाना, नशा करना, जश्न मनाना, यह सब चलता था। असली कैरेक्टर का पता तभी पता चलता था। उनकी इज्जत हमने बहुत की। रंजीत ने कहा, अक्सर वो उन्हें अपने Cottage पर बुलाते और उन्हें बार बार कहते कि तुम ड्रिंक करो, लेकिन रंजीत पर यह सब सूट नहीं करता था तो वो अवॉइड करते थे। rajkumar बहुत पते की बातें करते थे, कमाल के वो इंसान थे, रंजीत ने कहा है। कहावत भी वो सुनाया करते थे। उन्होंने एक बार कहा, ऊँट जब बैठता भी है तो गधे से ऊपर नजर आता है, सेब सड़ ही जाता है तो आलू से महंगा ही बिकता है। rajkumar बहुत पढ़े लिखे शख्स थे, ये उनका कहना था कि उनका तजुर्बा भी अलग था।
गौर हो कि गले का cancer हुआ था rajkumar को 69 की उम्र में। लंबे समय तक cancer का उन्होंने इलाज कराया था, लेकिन जब वो काबू नहीं पा पाए तो फिर वो हमेशा के लिए गुजर गए। गले के cancer होना और उसके बाद फेफड़ों और पसलियों तक इस cancer का पहुंच जाना, 2 साल उनकी ज़िंदगी का आखिरी बहुत भयानक था। जी हाँ, इस बारे में आपको मालूम होना हो, साल 1996 में 3 जुलाई को rajkumar का इंतकाल हुआ था। rajkumar 2 साल तक घर पे बंद रहे, बहुत तकलीफ में रहे थे, बहुत अकेले पड़ गए थे। उन्हें लगता था कि गलत पेशे में वो आ गए हैं। वो पुलिस में थे, वो सही थे, काफ़ी अनुशासित थे। फिल्म इंडस्ट्री ने उन्हें बिल्कुल उलट कर रख दिया। next9news तृप्ति की रिपोर्ट।